Streamers के नए व्लॉग में आपका स्वागत है। आज हम एक साथ बनाएँगे एक स्वादिष्ट मुँह में पानी लाने वाली recipe, जिसका नाम है crispy Veg Tikka parantha. इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम एक छोटा ग्लास लगभग 200 ग्राम चावल को अच्छे से धोकर पानी में दो से तीन घंटे के लिए भिगा देंगे। दो मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके ठंडा करने के लिए साइड में रख देंगे। अब लहसुन, अदरक, गाजर, मटर, कैप्सिकम, प्याज, मिर्च, धनिया या फिर अपनी मनपसंद सब्जियों को छोटा-छोटा काट लें। अब एक मिक्सर ग्राइंडर लें, उसमें लहसुन, अदरक, भीगे हुए आधे चावल और आधे बॉइल्ड आलू डालकर पीस लें। अब बचे हुए आलू और चावल और उसमें स्वाद अनुसार नमक और गरम मसाला डालकर पीसें, जब तक वो ऐसा सेमी सॉलिड कंसिस्टेंसी का ना हो जाए। अब इस पेस्ट में कटी हुई सब्जियाँ डालकर हिलाएँ। इसमें हमने एक छोटा चम्मच इनो डाला है। इसके ऊपर हमने एक छोटा चम्मच पानी डाला है, जिससे वो आसानी से घुल जाए। और अब देखिए बबल्स को फूटते हुए, और हम इसे भी अच्छे से मिला देंगे। अब एक नॉन स्टिक पैन को मीडियम फ्लेम पर रखें और उसकी ग्रीजिंग करें। हम यहाँ बटर यूज़ कर रहे हैं। अब हम पैन गरम हो जाने पर ऐसे बैटर को डालेंगे और ढक कर रख देंगे। थोड़ी देर बाद देखिए पराठे में छेद हो गए। अब हम ऐसे चेक करेंगे कि ये पका या नहीं। अभी ये चिपका हुआ है। हम इसमें और बटर लगाएँगे और इसके छेदों में ऑयल डाल देंगे ताकि ये crispy हो जाए और दोबारा ढक देंगे। थोड़ी देर बाद जब हमने चेक किया तो ये देखिए हमारी उंगली में बैटर लग रहा है, अर्थात ये एक तरफ से अभी तक नहीं पका है। अब जब हमने दोबारा थोड़ी देर बाद चेक किया तो इसने अपने साइड छोड़ दिए हैं। अब हम इसको ऐसे पलटा देंगे और इसे ढकना ना भूलें, बीच-बीच में चेक करते रहें। अब देखिए ये पूरी तरह से पक चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसको खाने में लग जाएँगे। आप इसे सॉस या धनिया की चटनी के साथ खाएँ और इसका स्वाद आपको मन को लुभा जाएगा। इसी के साथ ये व्लॉग यहाँ ख़त्म होता है। धन्यवाद।